Hello viewers, welcome और welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का। आज हम देखेंगे बहुवैकल्पिक प्रश्न परिचय और अभ्यास गणित तीसरी कक्षा का है ये प्रश्न पत्र। सभी बंगाल बोर्ड के स्कूलों में सातवीं, तीसरी, पंचम और भी कई क्लासों को ये बहुवैकल्पिक प्रश्न मिले हैं प्रैक्टिस के लिए, ताकि बारह तारीख को जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं सिलेक्टेड स्कूलों में, वहाँ बच्चे अच्छी तरीके से प्रदर्शन कर सकें। तो उसके लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक है। आइए मैथ का ये प्रश्न पत्र हल करते हैं। पहला है नौ सौ सात, सात सौ नौ, नौ सौ सत्तर और सात सौ नब्बे, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो सही उत्तर है सी, नौ सौ सत्तर। बारह, दस, तेरह, सोलह, अठारह, बीस, इनमें से विषम संख्या कौन सी है? सही उत्तर है बी। नंबर तीन, ऊपर दिए गए डिब्बों में सबसे ज़्यादा गेंद है चौथे नंबर डब्बे में, ऑप्शन डी। यदि इन सभी अंकों को आरोही क्रम में सजाएं तो सही उत्तर होगा सी। पाँच नंबर है आम, केला, अमरूद का कुल मूल्य कितना होगा? तो इन सभी का मूल्य जोड़ने पर हमें मिलेगा ऑप्शन ए पाँच सौ छियालीस रुपये। छः, एक पैकेट में दस बिस्कुट, रीता ने दो बिस्कुट का पैकेट खरीदा और चार बिस्कुट अपने भाई को दिए, तो नीचे दिए विकल्प में कौन सा सही होगा? तो सही होगा ऑप्शन डी, दो गुना दस घटाओ चार। अच्छा, यहाँ घड़ी है, किस घड़ी में छः बज रहे हैं? तो सही उत्तर है सी, तीन नंबर घड़ी में छः बज रहे हैं। आइए आगे देखते हैं। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं, ज्यामितिक आकृतियाँ। आठ नंबर, किस आकृति में दो त्रिभुज हैं? तो देखिए इसका सही उत्तर है एक, ए, एक नंबर चित्र में यहाँ दो त्रिभुज है। अगर हम कहें कि ये तो नहीं, यहाँ तीन त्रिभुज है, आप देख सकते हैं एक, दो और तीन, इसीलिए ये उत्तर नहीं होगा, सही उत्तर होगा यही। नौ नंबर में हमें बाईस, चालीस, इक्कीस, तेईस, इनमें से कौन सी संख्या तीन से विभाजित है? तो सही उत्तर है सी, इक्कीस। दस मिनट, दस का प्रश्न है, मिनट का कांटा दिन में घड़ी के कितने चक्कर लगाता है? तो सही उत्तर है चौबीस बार। ग्यारह, आपने दुकान से मिठाई के तीन पैकेट खरीदे, प्रत्येक पैकेट में पाँच मिठाई है, जिसमें से आपने दो मिठाई अपने भाई को दिया, तो आपके पास अब कितनी मिठाई है? तो सही उत्तर है बी, तेरह। बारह नंबर, पिताजी ने दुकान से एक कुर्सी और एक टेबल खरीदा, कुल कितना खर्च हुआ? सही उत्तर है उन्नीस सौ बत्तीस रुपये। देखिए यहाँ कॉस्ट दिया गया है। तेरह नंबर, ट्रेन के एक डिब्बे में एक सौ तैंतीस यात्री हैं, अगले स्टेशन पर तेईस यात्री उतर गए, अब डब्बे में कितने यात्री हैं? सही उत्तर है बी, एक सौ दस यात्री हैं। चौदह नंबर प्रश्न है, तीन अंकों को की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो सही उत्तर है डी, नौ सौ निन्यानवे।
हमारा पंद्रह नंबर प्रश्न है, रीना और उसकी सहेलियों ने मिलकर स्कूल में एक सौ इकहत्तर गुलाब के पौधे लगाए। अमन और उसके साथियों ने मिलकर 121 गुलाब के पौधे लगाए। किन लोगों ने ज़्यादा पौधे लगाए और कितना ज़्यादा पौधे लगाए? तो सही ऑप्शन है ए, रीना और उसकी सहेलियों ने 50 पौधे ज़्यादा लगाए हैं। सोलह नंबर प्रश्न है, रविंद्र प्राथमिक विद्यालय में सभी छात्र छात्राओं को तीन पुस्तकें दी गई हैं। यदि चार सौ छप्पन किताबें बांटी गई हैं तो कुल कितने बच्चों को किताबें मिली हैं? सही उत्तर है एक सौ बावन, वन फाइव टू। और आखिरी प्रश्न है, आखिरी डब्बे में कितने सितारे होंगे? देखिए यहाँ सात थे, पाँच हुए, तीन हुए, तो यहाँ सही उत्तर आपको पता ही होगा। सही ऑप्शन है सी, एक। इसी के साथ आज का हमारा मैथ का प्रश्न पत्र यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल है। है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। लाइक करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जिन्हें इनकी ज़रूरत है। अपने सुझाव कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you, thank you for watching.